Hello everyone, Diwali special recipe आठ हम लोगों की चल रही है और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ danedar rava laddoo. ये बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, Perfect रेसिपी है। आधा के जी rava के हमारे तीस लड्डू बन के रेडी होने वाले हैं। Perfect chashni कैसे बनानी है, मेज़रमेंट क्या है, विदाउट Fail और बहुत ही Perfect texture वाले कैसे बनाने हैं वो आज हम लोग देखेंगे, जो आपकी रेसिपी Fail नहीं होगी। सबसे पहले आपको पैन में ले लेना है घी। नियरली मैंने यहाँ पे 140 ग्राम लिया है और जैसे ही घी गर्म होता है इस पर एक साथ हम लोग सूजी डाल देंगे, rava आधा किलो 500 ग्राम मैंने rava डाल दिया। अगर आप कप के हिसाब से जाओगे तो अगर चार कप rava है तो उसके लिए आपको एक कप घी लगेगा। तो देखिए इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे, लो मीडियम फ्लेम पे आपको आराम से इसे रोस्ट करना है। बिल्कुल जब तक आपका एक बड़ा अच्छा सा अरोमा आपके घर में आने लगेगा, इसका कलर हल्का हल्का देखिए चेंज होते नज़र आ रहा है। और फाइनली देखिए कुछ टाइम बाद अगर आप नोटिस करोगे तो ये देखिए आपके जो सूजी का texture है वो कुछ ऐसे दिखेगा आपको। तो इस टाइम पे आपको रुक जाना है और इसे रख देते हैं साइड में। Then दूसरे पैन में मैं ले लेती हूँ चीनी और पानी। पानी हमें क्या करना है, बराबर उतना ही डालना है कि हमारी जो Sugar है वो बराबर उसमें डीप हो जाए, बस उतना ही पानी डालना है। अच्छे से उसको बॉईल करना है और अगर आप देखोगे तो देखिए हमें एक तार वाली chashni यहाँ पे बनानी है। जैसे ही chashni बन जाएगी, हमारा जो सूजी हम लोगों ने रोस्ट करके रखा था बस उसी पैन में हम लोग पूरी हमारी chashni डाल देते हैं। अब आप सोचोगे कि अरे ये तो इतना सा पतला लग रहा है, बिल्कुल नहीं। आप देखोगे धीरे धीरे इस ये भी चेंज होगा। पहला स्टेप तो आपको ये करना है कि आपको पहले सारे लम्स निकाल देने हैं। जैसे लम्स निकल जाएंगे उसमें elaichi powder और kismis हम लोग ऐड कर देंगे। Kismis या फिर अगर कोई और ड्राई फ्रूट्स आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं। थोड़ी देर बाद जैसे ही आप छोड़ दोगे, पाँच मिनट बाद देखिए texture कुछ ऐसे दिख रहा है मुझे। और जैसे अगेन थोड़े से और पाँच दस मिनट हो गए, texture कुछ ऐसे लग रहा है। तो इस स्टेज पे देखें धीरे धीरे जैसे टाइम हो रहा है texture change हो रहा है। इस लेवल पे आपको लड्डू बांधना स्टार्ट करना है। देखिए एक छोटा सा बांध के देखिए, अगर हो रहा है तो शुरुआत कीजिए। और आप देख सकते हैं, देखिए कितने Perfect तरीके से इजीली मैं इसके लड्डू बना सकती हूँ। और दानेदार जैसे दिख रहे हैं वैसे ही वो बने हैं। Sweetness आप कम ज़्यादा कर सकते हो, मगर जो इतना मैंने लिया है उतनी Perfect है। ज़्यादा मीठा नहीं बनता है और ज़्यादा कम मीठा भी नहीं लगता है। और आपके ये सूजी के दानेदार लड्डू बनके रेडी है। ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए गाइस और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये सूजी के लड्डू कैसे लगे। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bakemyday। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए। Bye bye.